Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन आज आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं, उनकी फीलिंग्स और उनकी थॉट्स आपके लिए क्या हैं। सो, ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है। ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। एक कार्ड नीचे गिर गया था। सो लेट्स स्टार्ट। आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स। सो सबसे पहले we have knight of swords, nine of swords, three of cups, strength. Bottom of the deck पर हमारे पास है death and rebirth. So okay, कुछ लोगों के लिए मुझे ब्रेकअप सेपरेशन ही नज़र आ रहा है, बट मेजॉरिटी के लिए बल्कि मुझे ब्रेकअप सेपरेशन situation नज़र आ रही है। uh, वो इसलिए because we have this death and rebirth और फिर हमारे पास नाइन ऑफ सोर्ड्स भी है। सो I really feel के आप लोगों का ये वो फेज़ चल रहा है जिसमें आप दोनों कोशिश कर रहे हैं एक दूसरे से मूव ऑन करने की, या एटलीस्ट आपके पर्सन कोशिश कर रहे हैं मूव ऑन करने की, बिकॉज जो भी हुआ है बड़ा फ्रेश है, बहुत रीसेंट हुआ है। और ये इंसान बहुत ज़्यादा आपकी थॉट्स से, आपकी यादों से you know भागने की कोशिश कर रहे हैं, बिल्कुल इस तरह जैसे इन इमेजेस में हमें नज़र आ रहा है। I feel वो सोशलाइज कर रहे हैं, अपने दोस्तों में जा रहे हैं ताकि वो स्ट्रेंथ ढूंढ सकें, ताकि वो स्ट्रॉन्ग रह सकें, आपको भुला सकें, अपने माइंड को डाइवर्ट कर सकें। सो I really feel के वो फेज़ चल रहा है इस वक्त आप लोगों का, जिसमें आपके पर्सन आपको भुलाने की कोशिश कर रहे हैं, मूव ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, सो क्या वो इसमें सक्सेसफुल हो रहे हैं या नहीं? I don't think so, because बहुत डिप्रेशन है। एंड I feel कि आप लोगों का कनेक्शन भी कुछ ऐसा था कि जो बहुत स्ट्रॉन्ग और सिग्निफिकेंट था, बिकॉज ये स्ट्रेंथ कार्ड से हमें पता चल रहा है कि जो आप लोगों के दरमियान कनेक्शन था वो ऐसे था कि वो इजीली ख़त्म होने वाला कनेक्शन नहीं है। उसका बड़ा एक लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट होगा आप दोनों के जहनों पर, दिलों पर इवन। सो I feel कि ये इंसान आपसे दूर जा नहीं पा, आपको भुला नहीं पा रहे हैं और घूम फिर कर आपकी ज़िंदगी में किसी तरह वापस फिर आ जाएंगे, बिकॉज़ यहाँ पर रीबर्थ भी है। और आप देखें कि यहाँ पर एक इन्फिनिटी सिंबल हमें नज़र आ रहा है, जिसका मतलब ये है, इंडिकेशन ये है कि घूम फिर कर ये इंसान किसी ना किसी तरह आपके पास वापस आएंगे। और यहाँ पर भी एक इन्फिनिटी सिंबल आपको नज़र आ रहा होगा। सो मे बी आप में से किसी ने इस तरह का टैटू बनवाया हुआ है, स्पेसिफिक मैसेज था, बट एनीवे ये दो इन्फिनिटी सिंबल्स हमें बता रहे हैं कि आप दोनों किसी ना किसी तरह घूम फिर कर एक दूसरे के सामने, एक दूसरे की ज़िंदगी में ज़रूर आएंगे। सो ये इंसान क्योंकि आपको भुला नहीं पा रहे हैं, दे रियली फील के कोशिश वो कर रहे हैं स्ट्रॉन्ग रहने की, बट उनको ये महसूस होना शुरू हो गया कि उनके अंदर इतनी स्ट्रेंथ नहीं है कि वो Let go कर सकें, कि वो आगे बढ़ सकें, मूव ऑन कर सकें, इसलिए वो फिर आपकी ज़िंदगी में आ जाएंगे। I feel उनसे नहीं हो पा रहा है और ये इंसान दोबारा आपकी ज़िंदगी में आएंगे। सो let's see ये सबसे ज़्यादा किस बात पर हर्ट हो रहे हैं वो। नाइन ऑफ सोर्ड्स को क्लैरिफाई करते हैं। We have the emperor. So I feel कि उनको सबसे ज़्यादा तकलीफ़ इस बात की कि उन्हें अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं है। ये कोई ऐसे इंसान हो सकते हैं कि जिनके कंट्रोल इश्यूज़ थे पहले, आ, बहुत ज़्यादा सेल्फ सेंटर्ड भी हो सकते हैं ये इंसान, बड़े ईगो वाले हो सकते हैं, बड़े स्ट्रॉन्ग इनकी पर्सनैलिटी हो सकती है, बट उनको ये फील हो रहा है कि when it comes to you वो इतने वीक कैसे हो सकते हैं। मतलब उनको कंट्रोल नहीं हो रहा है अपने इमोशंस पर, अपनी फीलिंग्स पर वो कंट्रोल नहीं रख पा रहे हैं, सेंसिटिव हुए हुए हैं। सो इस बात का उन्हें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है कि वो क्यों ख़ुद को you know control नहीं कर पा रहे हैं, क्यों वो स्ट्रॉन्ग नहीं रह पा रहे हैं। एंड I also feel कि वो रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सके आपके लिए, या तो वो स्टैंड नहीं ले सके, कुछ कर नहीं सके। इस बात का भी उन्हें बहुत ज़्यादा दुख है कि वो रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सके, वो मेच्योरिटी में भी नहीं दिखा सके किसी किसी मामले में, और इस बात का भी उन्हें दुख है। सो, बहुत ज़्यादा इस वजह से वो तकलीफ़ में है। Let's see death and rebirth. हमारे पास है seven of swords. So I feel कि ये जो उनके दिल में डिज़ायर है कि वो आपकी ज़िंदगी में वापस आएँ, वो आपको दिखाना नहीं चाहते हैं, आपको अपनी तकलीफ़ भी दिखाना नहीं चाहते हैं। बहुत एक स्ट्रॉन्ग डिज़ायर है आपकी ज़िंदगी में वापस आने की, और जितनी वो स्ट्रगल कर रहे हैं इस वक्त, back and forth back and forth अपनी एनर्जी में हो रहे हैं, आपके पास आने का दिल करता है, फिर अपने आप को स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करते हैं, फिर दिल करता है आपसे बात। सो ये चीज़ें वो आपसे छुपा रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। एक और कार्ड हम ले लेते हैं, queen of cups. So yes, आपके प्यार को नहीं भुला पा रहे हैं, आपने उन्हें बहुत ज़्यादा अनकंडीशनल प्यार दिया है। सो ये इंसान आपको नहीं बता रहे हैं और आपका प्यार नहीं भुला पा रहे हैं। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.